ध्यान से ही शक्ति है, ध्यान से ही मुक्ति है। ब्रह्मऋषि पितामह patriji कहते हैं कि हम अपना कल्याण अपनी ध्यान साधना द्वारा स्वयं ही कर सकते हैं। नमस्कार, मैं नम्रता आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ कार्यक्रम Patriji Amritotsav के पांचवें दिन में। जैसा कि हमने आपको बताया ही था कि ये कार्यक्रम हम 21 से 25 तक सुबह 10 से 11 बजे आपके लिए लाइव लेकर आएंगे। तो आज इस कार्यक्रम का पांचवा दिन है, यानी कि आज विश्व भर में महाअवतार बाबा जी का स्मृति दिवस मनाया जा रहा है। आपको फिर से याद दिलाना चाहूँगी कि ये कार्यक्रम हमने तीन विशेष दिनों के अवसर पर आयोजित किया था, गुरु पूर्णिमा, Patriji Amritotsav और महाअवतार बाबा जी का स्मृति दिवस। तो आज इस कार्यक्रम में हम महाअवतार बाबा जी के बारे में विस्तार से जानेंगे, साथ ही साथ आपके सवालों के जवाब भी हम देंगे। और आज आपके सवालों का जवाब देने के लिए, महाअवतार बाबा जी के बारे में विशेष जानकारी देने के लिए, patriji के साथ हुए अपने अनुभवों के बारे में बताने के लिए हमारे साथ कार्यक्रम में मौजूद है Master Pallavi Ji. पल्लवी जी लगभग 19 सालों से ध्यान कर रही हैं। वो सोल नेटवर्क की फाउंडर हैं। साथ ही उन्होंने एक किताब भी लिखी है जिसका नाम है कन्वर्सेशन विद महाअवतार बाबा जी। तो चलिए बिना देर किए पल्लवी जी का स्वागत करते हैं। मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
नमस्कार।
जी मैम, जैसे कि आज महाअवतार बाबा जी का स्मृति दिवस है तो उन्हीं के प्रश्न से मैं कार्यक्रम की शुरुआत करना चाहूँगी। सबसे पहले मैं चाहूँगी कि मैम आप दर्शकों को बताएं कि आखिर महाअवतार बाबा जी कौन है और आज उनका जो प्रसिद्धि है वो विश्व भर में कैसे फैल रही है।
देखिए, महाअवतार बाबा जी को अभी बहुत सारे लोग जान रहे हैं। इसका, इसके पीछे भी एक रहस्य है, वो है न्यू एनर्जी का रहस्य, असेंशन का रहस्य। तो सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगी कि महाअवतार बाबा जी एक ऐसे आ, महान योगी है जो पिछले 2000 साल से उसी शरीर में जी रहे हैं, जिसे हम एक अमर आत्मा भी कह सकते हैं, जो लोगों को आध्यात्मिक स्वरूप से गाइड करते हैं, उनको सेल्फ जर्नी में लगाते हैं, उनको और अधिक अपने आत्म साक्षात्कार के लिए आगे बढ़ाने के लिए मार्गदर्शन करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं ये भी आपको बताना चाहूँगी कि महाअवतार बाबा जी ने क्रिया योग को स्थापित किया है और क्रिया योग के नाम से ही आप ज़्यादातर बा, बाबा जी को जानते होंगे, उनका नाम सुना होगा या उनकी तस्वीर देखी होगी। तो बहुत सारे लोग उनकी सिर्फ तस्वीर देखकर उनकी ऊर्जा से कनेक्ट होते हैं और बहुत सारे अनुभव उनसे पाते हैं। तो इस प्रकार से बाबा जी की चर्चा जो है स्पेशली योगानंद परमहंसा की किताब से फैली है, जब उन्हें बाबा जी का साक्षात्कार हुआ।
जब उन्होंने बाबा जी की तस्वीर पहली बार दुनिया के सामने लाई, तब जाकर बाबा जी जो है बहुत सारे लोगों तक, स्पेशली spirituality में बाबा जी का स्थान बहुत ज़्यादा महान हो गया। उसके साथ साथ ही बहुत सारे ऐसे साधक आगे आए जिनको बाबा जी ने अनुभव दिए थे, आत्मज्ञान प्रदान किया था और आत्मविकास का मार्ग दिखाया था।
जी मैम, जैसे कि आपने बताया कि बाबा जी 5000 वर्षों से इस पृथ्वी पर हैं, तो मैम जैसे कि बाकी जो गुरु हैं, जो संत हैं, वो आते हैं, ज्ञान देते हैं और अपने भौतिक देह को त्याग देते हैं, तो बाबा जी ने अपने भौतिक देह का त्याग क्यों नहीं किया? वो क्यों अभी तक उस भौतिक देह में है?
ये देखिए, हम सबकी कोई ना कोई डिज़ायर्स होती है। ऐसा नहीं कि जो लोग स्पिरिचुअल बनते हैं तो उनकी कोई डिज़ायर्स नहीं होती। spirituality में आने के बाद भी हमारी कुछ ऐसी डिज़ायर्स होती है जिन्हें मैं कहूँगी स्पिरिचुअल डिज़ायर्स। तो वैसे ही कुछ सोल्स चाहते हैं कुछ कार्य इस ग्रह के लिए, इस प्लैनेट के लिए करने के लिए कुछ आत्मसिद्धि प्राप्त करते हैं, जैसे कि अमरत्व है या फिर चिरंजीवी जिसे कहते हैं। ऐसे बहुत सारे सोल्स हैं, जैसे कि हनुमान जी है, उनमें से बाबा जी भी है, अश्वत्थामा है। ऐसे लोग जिन्होंने इस ऐसी पावर्स को यूज़ करने का अपने डिज़ायर में लाया है ताकि वो बहुत सारे लोगों का कल्याण कर सके। तो it's completely depend on their desire, their wish कि वो ऐसा चाहते हैं कि इसी शरीर में रहते हुए अपनी बहुत सारी चीज़ों को उजागर करे, अपने आत्मा के ऐसे रहस्यों को उजार, उजागर करे और उसी यात्रा में बहुत सारे लोगों को आगे लेके जाए।
जी मैम, दर्शक भी हमारे साथ बने हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं।
जी।
हेलो।
Hello ma'am, good evening.
जी नमस्कार, नाम बताइए अपना।
Pawan Agarwal,
पवन जी कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
Haryana Faridabad.
जी बताइए, क्या सवाल है आपका?
मैम मैं ये जानना चाहता हूँ कि अध्यात्म से अपने शरीर को कोई अगर रोग हो जाए तो उससे ठीक किया जा सकता है?
जी।
जी पवन जी, ज़रूर ठीक किया जा सकता है। इसलिए patriji ने कहा है कि बी योर ओन डॉक्टर, हम खुद के डॉक्टर बन सकते हैं।
यस।
ध्यान से हमें ऐसी शक्ति मिलती है जिसकी वजह से हम खुद का सेल्फ हीलिंग जो है स्टार्ट कर देते हैं। तो जैसे जैसे हम ध्यान की साधना बढ़ाते हैं वैसे वैसे हमारी सेल्फ हीलिंग होती है और सेल्फ हीलिंग मतलब कि फिज़िकली आप ठीक होना चालू हो जाता है। तो जितना ज़्यादा ध्यान आप करेंगे, स्पेशली पूर्णिमा के दिन अगर ज़्यादा ध्यान करते हैं आप, तो आपको अपने शरीर को हील करने में सबसे ज़्यादा मदद मिलेगी।
जी पवन जी, आशा करते हैं कि आपको आपके प्रश्न का उत्तर प्राप्त हुआ होगा। बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। मैम, जैसे कि अभी भौतिक देह के त्याग की बात हो रही थी, तो यहाँ मैं पत्री सर के ऊपर आपसे बात करना चाहूँगी कि patriji भी तो और जीवन जी सकते थे, तो उन्होंने अपने भौतिक देह का त्याग क्यों किया?
एक्चुअली मैं भी एक दिन जाऊंगी, आप भी एक दिन जाएंगे। तो वैसे ही हर एक आत्मा ने जाने का दिन भी तय किया होता है। जैसे हम कहते भी हैं कि कोई मृत्यु को नहीं टाल सकता, लेकिन अध्यात्म में आने के बाद हमने ये सीखा है कि मृत्यु की भी रचना एक आत्मा ही अपने लिए स्थापित करती है। और हमें लगता है जब हम किसी को गुरु के स्थान पर देखते थे या देखते हैं तो हमें लगता है कि ये जो एक छत्र छाया है ये हमारे ऊपर सदैव बनी रहे। इसीलिए अगर कोई गुरु लाइव है, शरीर में है, तो हम कभी ये नहीं सोचते कि वो गुरु कभी जाएंगे या जाने चाहिए। तो इस प्रकार से हमारे साथ भी हुआ कि हमने नहीं सोचा कि patriji इतने जल्दी जाएंगे, वो इस वजह से कि क्योंकि हमें नहीं पता कि उनका प्लान क्या है। patriji जो गए हैं वो अपने प्लान के हिसाब से ही गए हैं और अपना पूरा काम करके गए हैं। और इसके साथ साथ वो हमें ये भी बताकर गए हैं कि शरीर का भी किस रूप से हम ऐसे इस्तेमाल कर सकते हैं, किस प्रकार से हम शरीर को भी पूर्ण रूप से जाने के समय एक ऐसी ऊर्जा से भर सकते हैं जो लोक कल्याण के काम में आए। अर्थात कि patriji ने हमें ये सिखाया है कि मेंटली हम स्वास्थ्य प्रदान, मतलब खुद को ध्यान के माध्यम से स्वास्थ्य पाते हैं, स्पिरिचुअली पाते हैं, फिजिकली भी पाते हैं, लेकिन इस शरीर ने भी हमें बहुत कुछ दिया है। इसीलिए patriji जाते जाते हमें ये भी सिखा गए कि किस प्रकार से अगर आप मृत्यु के उस फेज़ में खड़े हैं तो उस प्रकार से कैसे हमें शरीर को भी सरेंडर करना चाहिए। तो इसलिए मुझे लगता है कि patriji ने जो भी किया है वो अपने प्लान के अकॉर्डिंग किया है। और ये patriji की तरफ हमारा प्रेम प्रेम है, जहाँ पर हमें लगता है कि patriji बहुत जल्दी चले गए, लेकिन ऐसा नहीं है, patriji अपने प्लान के हिसाब से गए।
जी मैम, मैम दर्शक भी हमारे साथ बने हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं।
जी।
हेलो
हेलो।
जी नमस्कार, नाम बताइए अपना।
मेरा नाम है आनंद दास।
आनंद जी।
हाँ।
जी आनंद जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
वेस्ट बंगाल से बात कर रहा हूँ।
बताइए क्या सवाल है आपका?
मैं आज से चार दिन से ध्यान कर रहा हूँ और ध्यान करते जब मेरा चार दिन खत्म हुआ तो जब मैं ध्यान में बैठा था तो मुझे ध्यान कर रहा हूँ या ऐसे ही बैठा हूँ कुछ मालूम नहीं हो रहा था।
जी।
इसलिए मेरा क्वेश्चन है कि ऐसा क्यों हो रहा था?
ओके, तो पंकज जी, सबसे पहले तो मैं आपको बहुत मुबारकबाद दूंगी ऐसे अनुभव के लिए, क्योंकि ये ध्यान का बहुत अच्छा अनुभव है।
जी।
ध्यान ये कहता है कि हम सिर्फ शरीर नहीं है, हम मन नहीं है, तो हम आत्मा है। ध्यान की साधना से हमें आत्मा का अनुभव प्राप्त होता है। हम सही मायने में क्या है, इसकी जो यात्रा है, इसका आरंभ हो जाता है। इसीलिए जिस फेज का, जिसका अनुभव आपने किया है कि जहाँ पर आपको पता नहीं चल रहा कि आप कहाँ है, या एक बहुत ही गहरे ध्यान की स्थिति में जब आप पहुँच जाते हैं, तब आपको ऐसा महसूस होता है कि जैसे कि कोई शरीर भी नहीं है और मन भी नहीं है। तो ऐसी अवस्था में जाना ही सही मायने में ध्यान है।
जी, तो आनंद जी, मैम ने आपको बताया कि कैसे अवस्था में आप जाते हैं और कैसे आपको पता चलता है ये ध्यान है। ध्यान में कुछ भी गलत नहीं होता है, ध्यान में होने वाला हर एक्सपीरियंस आपके लिए अच्छा है, हर एक्सपीरियंस को आपको साक्षी भाव से देखना है। बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। अगले दर्शक हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो।
हेलो मैम, नमस्ते।
जी नमस्कार मैम, नाम बताइए अपना।
मेरा नाम दिव्या है, मैं अयोध्या से बोल रही हूँ।
दिव्या जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका, बताइए क्या जानना चाहते हैं?
मैम हमें कर्मा के बारे में जानना है।
जी बताइए।
हाँ, हाँ, हमारी फैमिली में सात मेंबर थे और सात मेंबर में से अभी सिर्फ दो लोग हैं, मैं और मेरे बड़े भाई।
जी। जी।
और मेरी मम्मी पापा और दो भाई और दादाजी, सबकी डेथ जो है अननेचुरल तरीके से हुई, दो दो साल में, तीन तीन साल पे। और जो भी डेथ हुई वो दो दो साल एक साल बहुत तड़प तड़प के उनकी डेथ हुई और इलाज बहुत कराए, लेकिन प्रॉपर किसी का पता ही नहीं चल पाया कि हुआ क्या है। फिर ये सारी डेथ हमको जो है पहले ही सपने में दिख जाती थी और जैसे दिखता था बिल्कुल सेम वैसे ही उनकी मृत्यु हुई सबकी। और अभी हम और भाई हैं और इस समय हम लोग का पूरा भैया का बिजनेस पूरा खत्म हो गया और जो पैसा लगाते हैं सब डूब जाता, कोई काम नहीं होता। मेरी जॉब को दो साल हो गए लेकिन कोई सैलरी नहीं मिली और हेल्थ इशू बहुत है, भैया को पेट में बहुत प्रॉब्लम है। आ, दवा कोई भी फायदा नहीं करती है, दस दिन करेगी दवा लगेगा रिलीफ हो जाएगा, फिर वही कंडीशन हो जाती है, हाथ पैर में झंझनाहट रहती है।
जी।
इस समय इस समय मेरी भा, अभी भैया की शादी हुई थी तो भाभी हैं और उनकी एक बेटी है। एक बेटी होने के बाद आठ साल बीत गए।
जी।
ज, उन जो उन, उनको प्रेगनेंसी होती है तो उनका बच्चा जो है मिसकैरेज ही हो जाता है। और जब पता चल, जितनी बार पता चला करा गया करा गया तो बॉय होता है, जब लड़का होता है ना तो मिसकैरेज हो जाता है।
जी। जी दिव्या जी। जी मैम।
तो ये जो सिचुएशन आप बता रहे हैं, डेफिनेटली ये कर्मा से ही रिलेटेड है और हर एक का कर्मा अलग होता है। जैसे कि ये फैमिली मेम्बर्स ही है, लेकिन ये अलग-अलग आत्माएँ हैं। हम उन्हें एक रिलेशन की रिलेशनशिप के हिसाब से देख रहे हैं, लेकिन ये सब अलग-अलग आत्माएं हैं जिनका अलग से अपना कार्मिक बैगेज है। तो हर एक व्यक्ति वो किसी भी परिवार से आए, लेकिन वो आत्मा की ही यात्रा से चलता है। जो अकाउंट है उसका, जो उसने खुद के लिए सोचा है, जिस प्रकार से कर्म उसने अपने पास्ट लाइफ में किए हैं, उसका ही निर्वाहन वो इस लाइफ में आकर करता है। तो अगर ऐसी परिस्थिति आपके परिवार में ऑलरेडी पैदा हो चुकी है और आपने कहा कि आपको दिखाई देता है या अनुभव देता है और उसी प्रकार से घटित हुआ है, तो मैं ये कहूँगी कि इसका मतलब है कि पूरी फैमिली में आप एक मैच्योर्ड सोल है, बहुत अच्छे लेवल पे आपकी आत्मा है जहाँ पर वो अपने साइकिक एबिलिटी से ऐसे एक्सपीरियंसेस कर रही है। तो हो सकता है आप उनमें से हो जो आपके ऐसे फैमिली मेम्बर्स को राह दिखा सके। इसलिए मैं आपको गाइड करूँगी कि आप रोज़ ध्यान कीजिए, ध्यान को बढ़ाइए। जैसे आपने फाइनेंशियल सिचुएशंस भी बताया कि फैमिली में है, तो ये भी कार्मिक है। तो इसीलिए मैं आपको गाइड करूँगी कि संकल्प ध्यान आप करें, 40 दिन Meditation करें, आ, किसी भी एक संकल्प को स्ट्रांगली लेके 40 दिन उसे करें। जैसे कि फाइनेंशियल इशू है तो 40 दिन सिर्फ उसके लिए ध्यान करें कि आपको इस कार्मिक चीज़ के ऊपर इसको क्लियर करना है, इससे आगे बढ़ना है ताकि आपकी सिचुएशंस बेटर हो सके। अगर आपकी सिचुएशन आप इम्प्रोवाइज़ कर पा रहे हैं तो धीरे-धीरे वो जो ऊर्जा का प्रभाव है, जो ऊर्जा आप ध्यान के माध्यम से लेकर आ रहे हैं, वही ऊर्जा आपकी फैमिली मेम्बर्स को भी गाइड करेगी, उन्हें भी राह दिखाएगी।
जी, तो दिव्या जी, जैसे कि मैम ने यहाँ पे आपको बताया कि 40 डेज़ का चैलेंज लेकर संकल्प ध्यान आपको करना है, आपको ब्रेक नहीं करना है। ये ध्यान जितनी आपकी उम्र है उतना मिनिमम ध्यान आपको करना ही करना है। यदि अभी तक आप ध्यान से नहीं जुड़े हैं, ध्यान की विधि आपको नहीं पता है, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल्स को आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए। PMC Hindi, PMC Hindi TV, PMC Hindi health और PMC Hindi clips, ये चारों यूट्यूब चैनल हैं हमारे। आप यहाँ पे जान पाएंगे कि ध्यान की क्या विधि है और जो आप कर्मा की बात कर रहे हैं उसके बारे में भी हमारे PMC Hindi चैनल पर आपको बहुत सारा ज्ञान प्राप्त हो पाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। अगले दर्शक हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। हेलो।
हेलो हेलो, हाँ जी मैम नमस्कार।
जी नमस्कार सर, नाम बताइए अपना।
अ, मैम मैं अजय बोल रहा हूँ पानीपत से।
जी अजय जी बताइए, क्या सवाल है आपका?
हाँ जी। अ, मैम जैसे कि Meditation में अगर जैसे मैं बैठता हूँ तो फोर्टी फाइव फिफ्टी मिनट्स तक बैठा जाता है।
जी। जी।
तो ज़्यादा ऐसा है कि मैं ज़्यादा देर बैठना चाहता हूँ, तो कैसे उसमें ज़्यादा देर बैठा जाए? मैं स्टिल पोजीशन में बैठ जाता हूँ फोर्टी फाइव फिफ्टी मिनट्स तक।
जी। जी।
सर आपकी एज क्या है?
45।
ओके, तो इट्स गुड सर, जो आपकी एज है कम से कम आप उतना एक सिटिंग में बैठ पा रहे हैं। लेकिन अगर आप ज़्यादा ध्यान करना चाहते हैं तो आई गाइड you कि आप उस ध्यान के समय को स्प्लिट अप कर दीजिए।
हाँ जी।
जैसे कि 45 मिनट्स आप ऑलरेडी बैठ पा रहे हैं तो ब्रेक लीजिए।
हाँ जी।
जैसे कि मॉर्निंग में 45 मिनट्स बैठ गए, अगर आपको आफ्टरनून या इवनिंग टाइम मिलता है फिर से 45 मिनट्स बैठिए।
हाँ जी।
तो ऐसे धीरे धीरे ऐसे सिटिंग में जब आप बैठेंगे ना, तब आप एक एक वन मंथ टू मंथ के प्रैक्टिस से आप ऐसे हो जाओगे कि एक स्ट्रेच में आप तीन चार घंटा बैठ पाओगे।
ठीक। हाँ जी।
तो एक्चुअली ये बॉडी को ट्रेन करने के लिए आप ऐसे स्प्लिट कर सकते हैं।
जी, तो सर बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। आशा करते हैं कि आपको आपके प्रश्न का उत्तर प्राप्त हुआ होगा। जी, तो दर्शकों, यदि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही हमारे चारों यूट्यूब चैनल्स को सब्सक्राइब करें। PMC Hindi, PMC Hindi TV, PMC Hindi health, PMC Hindi clips, इन चारों यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपके ज्ञान की वृद्धि होगी। आप दूसरों के एक्सपीरियंसेस को सुन पाएंगे और जब आप दूसरों के एक्सपीरियंसेस को सुनते हैं तो आप समझ पाते हैं कि जो चैलेंजेस आप फेस कर रहे हैं वो ही सामने वाला भी फेस कर रहा है, लेकिन ध्यान के माध्यम से कैसे उन चैलेंजेस से वो ओवरकम हुए हैं, ये आपको जानकारी हमारे pmc hindi के यूट्यूब चैनल्स के माध्यम से प्राप्त हो पाएगी। और भी बहुत सारे कार्यक्रम हम आपके लिए लेकर आते हैं pmc Hindi चैनल पर, जिसके माध्यम से हमारा यही प्रयास रहता है कि आप ध्यान के महत्व को समझ पाएँ, अध्यात्म को समझ पाएँ, पिरामिड के विज्ञान को समझ पाएँ। तो आज ही हमारे यूट्यूब चैनल्स को सब्सक्राइब करें। जी, तो मैम, जैसे कि आपने किताब लिखी है कन्वर्सेशंस विद Mahavtar Babaji, तो मैम इसके विषय में थोड़ा आपसे जानना चाहूँगी कि कुछ स्पेशल है जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहें, और साथ ही साथ मैम जब आपकी कन्वर्सेशन हुई Mahavtar Babaji से तो क्या आपने देखा उन्हें?
जी।
तो कैसा स्वरूप था उनका? जैसा ऑटोबायोग्राफी ऑफ अ योगी में बताते हैं कि वो 25 से 30 साल की उम्र के एक युवा लगते हैं, तो आपको वैसे ही वो दिखे?
राइट राइट जी।
जी।
तो जो योगानंद जी ने जो तस्वीर आज पूरी दुनिया के सामने है, आ, वही बाबा जी का स्वरूप है। बाकी ये अलग है, जैसे हम भी एक आध महीने में एक आध साल में थोड़ा बहुत अलग दिख जाते हैं, तो वैसे भी बाबा जी आपको कई बार अपने अनुभव में दिख सकते हैं। लेकिन ये एक हायर लेवल की आत्माएं हैं जिनकी एनर्जी इतनी स्ट्रांग और इंटेंस रहती है कि जिनके अनुभव से हमारे भौतिकता में बहुत ज़्यादा बदल आ जाता है, हमारी सोच में बदल आता है, हमारी लाइफ के बहुत सारे सिचुएशंस में बदल आता है। वैसा ही बहुत बड़ा बदलाव आ, मुझे बाबा जी की ऊर्जा से मिला जब वो मेरे पास आए, मेरे साथ उन्होंने चैनलिंग की, वार्तालाप किया और वही मैंने एक किताब के माध्यम से लिखा हुआ है। तो बहुत बार हम ये सोचते हैं कि क्या ऐसी उच्च आत्माएं हमें आकर इस प्रकार से वार्तालाप करती है। बहुत सारे लोगों का यही क्वेश्चन मेरे पास आता है। तो मैं बताना चाहूँगी कि मैंने भी ध्यान की जर्नी जब मैं 19 साल की थी तब चालू किया था मैंने, और एक बार patriji के साथ मैंने Mahavtar Babaji के गुफा जो उत्तराखंड में है, कुकुचिना नाम के एक जगह पर, वहाँ जाने के बाद ही आ, मेरे ये एक्सपीरियंसेस स्टार्ट हुए। और ये कुछ एक दो साल की घटना नहीं है, ये करीबन नौ साल लगे बाबा जी को आ, मुझे उनके एनर्जी को पूर्ण रूप से लेने के लिए। उसके बाद ही जिसे हम एक चैनलिंग कहते हैं, और वही कन्वर्सेशन मैंने किताब में डाला हुआ है। और मैं आशा करती हूँ कि यही किताब ऐसे बहुत सारे आध्यात्मिक लोगों को प्रकाश दे रहा होगा, राह दिखा रहा होगा कि किस प्रकार से ध्यान हमें एक ऐसे उच्चतम स्तर पर लेकर जाता है जहाँ पर हम सभी उसमें हिस्सा ले सकते हैं।
जी मैम, दर्शक भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। हेलो।
हेलो नमस्ते मैम।
जी नमस्कार, नाम बताइए अपना।
मैम दिव्या अयोध्या से, अभी कॉल कट गई थी मेरी।
जी दिव्या जी, मैम ने आपके प्रश्न का उत्तर दिया था, आपको और भी प्रश्न पूछना है या आप उत्तर नहीं सुन पाए?
हमें और प्रश्न पूछना है।
पूछिए दिव्या जी।
मैम मेरे सिर्फ मेरे ध्यान करने से क्या पूरे फैमिली मेंबर को हो जाएगा फायदा?
जी
फ़ायदा तभी होगा जब आपकी ऊर्जा बढ़ेगी। अगर आपकी ऊर्जा प्रतिदिन की साधना से बढ़ती है, आप अपने लाइफ सिचुएशंस को बेटर करने लगते हैं, तो धीरे धीरे वही ऊर्जा आपके घर में फैलेगी, आपके फैमिली मेंबर्स को महसूस होगी और तब वो भी ध्यान में आएंगे। अगर वो भी ध्यान चालू करते हैं तो वो भी अपनी सिचुएशंस को बदल सकते हैं जैसे आपने बदला।
जी दिव्या जी, आशा करते हैं कि आपको आपके इस प्रश्न का उत्तर भी प्राप्त हुआ होगा। बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। मैम, हमने सुना है कि आप हर वर्ष जो Mahavtar Babaji की गुफा है वहाँ पे लोगों को लेकर जाते हैं, तो मैम ऐसा क्या है उस स्थान पर?
जी। आ, ऐसा क्या नहीं है उस स्थान पर, ये मैं कहूँगी, क्योंकि अधिकतर आ, हम जैसे हम भारत जैसे देश में रहते हैं तो हमें तीर्थ स्थानों पर जाना बहुत पसंद है, हम जाना चाहते हैं, हम जाते भी हैं। लेकिन एक आध्यात्मिक स्वरूप से अगर आप देखें, अगर आप ध्यानी हैं तो एक अच्छी ऊर्जा का जो प्रभाव होता है वो काफ़ी कम जगह पर बचा हुआ है। तो बाबा जी की गुफा एक ऐसी जगह है जो अभी तक तीर्थ स्थान नहीं बनी है या फिर कोई एक कमर्शियल या टूरिस्ट प्लेस नहीं बनी है। वो प्योरली एक पहाड़ पे आज भी मौजूद है जहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं होती, जहाँ पर बहुत सारा नेचर है। और बाबा जी की गुफा ऐसा प्लेस है जहाँ पर बाबा जी ने कई वर्षों तक तपस्या की थी और लहरी महाशय ने भी वहाँ पर तपस्या की थी। उसके बाद भी ऐसे कई योगियों ने वहाँ पे तपस्या की हुई है, इसीलिए वो गुफा आज काफ़ी प्रचलित है और मेरी भी जर्नी पर्सनली वहाँ से ही शुरू हुई है। तो करीबन छः साल से आ, मैं हर साल दो बार, करीबन मार्च या जून या जुलाई के आसपास, ऐसे साल में दो बार जब भी बाबा जी के मैसेजेस आते हैं, उस साल में, उस समय में मैं लोगों को लेकर उस गुफा में जाती हूँ, उनसे ध्यान करवाती हूँ, उन्हें मार्गदर्शन करती हूँ। और ये पूरे जर्नी में, इस ट्रिप में जो तीन से चार दिन का हमारा ये ट्रिप होता है, उनमें लोगों को आत्मा अनुभव आते हैं। ये बहुत ज़रूरी है दोस्तों कि आप किसी जगह पर ज़रूर जा सकते हैं, जाना चाहते हैं और देख के वापस भी आ सकते हैं, लेकिन आपका आत्मा अनुभव पूर्ण रूप से बदल जाएगा जब आपके साथ ऐसे कई आपके साथी होंगे जो लाइक माइंड लाइक माइंडेड है, जो ध्यान का अनुभव करने के लिए आए हैं, जो आत्मा का अनुभव करने के लिए आए हैं और जो ज्ञान बांटने के लिए तैयार है। तो इस प्रकार से आपको ऐसे ध्यानी लोग मिलेंगे जो मेरे साथ आते हैं और उनको मार्गदर्शन मैं करती हूँ। और स्पेशली ये आप एक समझ लीजिए कि ये मेरा बाबा जी के साथ एक सोल कॉन्ट्रैक्ट है, जहाँ पर बाबा जी ने मुझे ये गाइड किया हुआ है कि जो लोग आ, उनके पास आएंगे, उनका ध्यानानुभव या आत्मा अनुभव करना चाहेंगे, वो उन्हें मेरी तरफ डायरेक्ट करेंगे और मैं उनको लेकर आऊँ। तो अर्थात ये काम मैं खुद से नहीं कर रही हूँ, ये यूनिवर्स मुझसे करवा रहा है, बाबा जी मुझसे करवा रहा है। तो अगर आप भी मेरे साथ बाबा जी की इस गुफा में आना चाहते हैं तो ज़रूर मुझसे कांटेक्ट करें।
जी मैम, आपने भी एक शब्द यूज़ किया सोल कॉन्ट्रैक्ट, तो मैम इसको थोड़ा विस्तार से समझना चाहेंगे कि सोल कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है।
राइट, तो कॉन्ट्रैक्ट वैसे हमारे लिए कोई नई संकल्पना नहीं है। जैसे आप अपने घर बनाने के कॉन्ट्रैक्ट्स देते हैं या फिर आपके जॉब में कुछ साल के कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं। तो बेसिकली सोल कॉन्ट्रैक्ट्स क्या है? तो सोल कॉन्ट्रैक्ट्स एक हमारे ऐसे एग्रीमेंट्स हैं कोई पर्टिकुलर चीज़ किसी सोल के साथ करने के लिए। जैसे कि यही उदाहरण पे हम लेते हैं कि 2009 से मैंने बाबा जी की गुफा में जाना चालू किया और वो मेरे पर्सनल लेवल पे था। मैं अपने कुछ फ्रेंड्स को लेके हर साल जाती रही और बाबा जी हर बार मुझे हर छः महीने में बुलाते रहे और मैंने बहुत सारे अनुभव प्राप्त करे। जो मेरे साथ मेरे फ्रेंड्स थे उनको भी बहुत सारे अनुभव प्राप्त हुए। लेकिन जब बाबा जी की ये किताब आई, जब मेरे साथ ये चैनलिंग हुई, तब बाबा जी ने मुझे ये कार्य सौंपा कि तुम्हें सिर्फ दो चार फ्रेंड्स को नहीं तो बहुत सारे लोगों को लेकर इस जगह पर आना है। तो ये मतलब ये मैसेज दिया जिसको मैंने फॉलो किया और ये फॉलो करते करते आज छः से सात साल हो रहे हैं। और पिछली ट्रिप में मुझे ऐसे लगा कि बाबा जी क्या आप मेरा ये रोल बदल सकते हैं, क्या आप थोड़ा इस कॉन्ट्रैक्ट में चेंज ला सकते हैं कि मैं किसी और भी जगह इन लोगों को लेकर जाऊं। तब बाबा जी ने मुझे फिर से याद दिलाया, मुझे दिखाया कि ये देखो मेरे साथ तुम्हारा सोल कॉन्ट्रैक्ट है, तुमने इसमें साइन किया हुआ है, तुम इसे नहीं बदल सकते। तो इस प्रकार से जब भी हम किसी चीज़ को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो हायर एंटिटीज़ जो है वो अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती, तो वो हमारे साथ इस प्रकार से सोल कॉन्ट्रैक्ट्स करती है जिसमें हमारा सोल इवोल्यूशन होता है, हमारी ग्रोथ होती है और हमारे साथ साथ हमारे हाथों से बहुत सारा लोक कल्याण भी होता है।
जी मैम। मैम जैसे आपने बोला कि आपकी चैनलिंग हुई महावतार बाबा जी के साथ और इतना कुछ आपने जाना भी उनसे, तो मैम जो आम जनमानस है वो कैसे हायर एंटिटीज से चैनल कर सकती है? मैम इस पर चर्चा करेंगे, लेकिन दर्शक बने हुए हैं, पहले उनसे बात कर लेते हैं।
जी।
हेलो।
हेलो।
हेलो, नमस्कार, नाम बताइए अपना।
जी, मेरा नाम हर्षित है।
हर्षित जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
अमृतसर से।
बताइए क्या सवाल है आपका?
मेरा ये सवाल है, मेरे को ध्यान करते हुए दो से तीन महीने हो गए हैं, लेकिन मेरे को कुछ भी ऐसा अनुभव नहीं हो रहा।
जी। जी जी मैम।
जी।
अनुभव नहीं हो रहा मतलब आप थोड़ा सा बता सकते हैं कि किस चीज़ के लिए आप अनुभव कह रहे हैं? क्या आप ध्यान से पाना चाहते
जब भी मैं ध्यान में बैठता हूँ तो जैसे मैं जब भी मैं ध्यान में बैठता हूँ तो मतलब कुछ ऐसे एक्सपीरियंस नहीं होता, बस शांत शांत सा रहता है उसके बाद ध्यान के बाद, और मैं रोज तीस मिनट के आसपास ध्यान करता हूँ।
हैं? हम्म। तो ध्यान में शांति पाना भी एक अनुभव है, वो तो सबसे पहला फेज है ध्यान का, क्योंकि जब हम शांत होंगे तभी तो हम आगर आगे जाके अलग-अलग अनुभव को देखेंगे। क्योंकि आप देखिए जब आप ध्यान में नहीं बैठ रहे तो ज़रूरी नहीं कि आप शांति को शांति में रहे और या फिर उस शून्यता में जाए, लेकिन ध्यान में बैठने के बाद अगर आपको वो शांति महसूस हो रही है, इसका मतलब ये ध्यान का सबसे पहला अनुभव है। तो आप अनुभव करते रहिए और प्रैक्टिस से अलग-अलग ध्यान के जो फेजेस आएंगे, अनुभव आएंगे, वो भी आपको मिलेंगे। कोई जल्दी करने की ज़रूरत नहीं है।
जी हर्षित जी, ध्यान में शांति मिलना भी एक अनुभव ही है। ज़रूरी नहीं है कि जो अनुभव आप दूसरों के सुन रहे हैं वो आपके साथ भी हों। बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। जी तो मैम प्रश्न को मैं दोबारा दोहरा देती हूँ कि हम हायर एंटिटीज़ को कैसे चैनल कर सकते हैं?
राइट, तो ये सबसे पहले तो मैं एक चीज़ बताऊंगी कि चैनलिंग आ, हम भारतीय लोगों के लिए कोई नई संकल्पना नहीं है। आ, हमने देखा है या अगर आपने देखा हो कि ऐसे आ, सज्जन या ध्यानी लोग जो हो सकता है ना बोले, लेकिन जो साधना में लोग रहते हैं वो हायर एंटिटी से कांटेक्ट करते हैं। तो हायर एंटिटी से अगर हमें कांटेक्ट करना है तो हमें डेफिनेटली साधना करनी होगी, ध्यान करना होगा। और ध्यान के साथ साथ जब हम आत्म अनुभव अनुभव को प्राप्त करते हैं तो उसी आत्म अनुभव से जब हम एक अच्छे वाइब्रेशनल लेवल पे पहुंच जाते हैं, हमारी एनर्जी फ्रीक्वेंसी बहुत हाई हो जाती है, तो वो हाई होने के कारण हम उच्च जो हायर एंटिटीज़ है उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, उनके मैसेजेस ले सकते हैं, उनसे बात कर सकते हैं। तो रहस्य यही है कि आपको अपनी एनर्जी को बढ़ाना है, उसके लेवल को बढ़ाते रहना है और वो एक दिन एक अच्छे लेवल पे पहुंच जाएगी जहां पर अपने आप आप हायर एंटिटीज़ से जुड़ जाएंगे।
जी मैम, आज से दो वर्ष पहले 24 जुलाई को पत्री सर ने अपने भौतिक देह का त्याग किया था, तो क्या कोई ऐसे अनुभव हैं आपके साथ स्पेशली उसी दिन के जो आप हमारे साथ साझा करना चाहें?
जी ज़रूर। चौबीस जुलाई 2022 को patriji ने अपने शरीर को त्यागा था और 23 जुलाई को मैं उनको देखने के लिए करताल हैदराबाद में गई थी, जहाँ पे सबसे बड़ा पिरामिड है। तो patriji को देखने के लिए एक्चुअली मैं एक महीने से पहले आ, कोशिश कर रही थी कि मैं जाऊं और patriji से मिलूं। तो शनिवार का दिन था जब हमने प्लान किया, लेकिन शुक्रवार से ही आ, मुझे मेरे पति को आ, patriji जहाँ पर थे वहाँ से कॉलिंग्स आने लगी। सबने बोला कि तुम लोग आ जाओ, शायद patriji बॉडी वैकेट कर सकते हैं, तो जल्द से जल्द तुम लोग आ जाओ। लेकिन मुझे यकीन नहीं हो रहा था, तो मैंने सोचा नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा, patriji नहीं जाएंगे। तो बाद में हमने सोचा कि चलो ठीक है, patriji जाए नहीं जाए, लेकिन हमें मुझे तो एक महीने से था कि मैं patriji से जाके मिलूं, क्योंकि उस उस दौरान patriji की तबीयत ठीक नहीं थी। तो इसलिए हम 23 जुलाई को patriji से मिलने गए सुबह सुबह, और पूरा दिन आ, मैं patriji के साथ रही, उनके सानिध्य में रही। और फिज़िकली उस समय वो कुछ बात नहीं कर पा रहे थे, आ, थोड़ा बहुत आवाज़ वो निकाल पा रहे थे और आंखों से देख पा रहे थे। तो मैं जितना भी समय patriji के साथ रही और उनके बॉडी मूवमेंट्स देखकर, आ, उनकी ऊर्जा को देखकर मुझे ये महसूस हुआ कि किस प्रकार से patriji ने अपने शरीर को भी ट्रेन किया अपने ज्ञान से, मतलब कि जाते जाते भी जो उनको अलग-अलग तरीके से हेल्थ इश्यूज़ आए, हेल्थ इश्यूज़ मतलब कि धीरे-धीरे उनकी बॉडी जाने से पहले काम करना बंद कर दिया, तो उसको भी patriji ने कितना पॉजिटिवली स्वीकारा, उसको अपनाया, किसी, किसी प्रकार की कोई कंप्लेंट नहीं की या फिर आ, किसी भी प्रकार की मेडिकल ट्रीटमेंट उन्होंने नहीं ली, क्योंकि वो जानते थे कि उन्हें जाना है। लेकिन कहीं ना कहीं आ, मेरे अंदर एक आ, हमेशा ये थॉट रहता था कि एक ध्यानी को या फिर मुझे कैसे जाना चाहिए, तो मैं एक बहुत ही हेल्दी स्वरूप से जाना चाहूँगी, जैसे कि मेरे बॉडी को कुछ भी ना हो, तो शायद वैसे जाना योग्य होगा। लेकिन patriji को देखने के बाद आ, मुझे इस मेरी डिज़ायर के बारे में बहुत क्लैरिटी मिली और मुझे ये समझ आया कि बॉडी को हेल्दी रखना आ, हमारा उच्च ध्येय नहीं होना चाहिए। हमारा ध्येय होना चाहिए कि अगर हम उस मोमेंट तक मृत्यु के पास जब जाते हैं तो शरीर को भी, शरीर के अलग-अलग पार्ट्स को भी किस प्रकार से हमें इस यूनिवर्स को, इस ब्रह्मांड को सौंप देना चाहिए, कैसे उसे जो भी शरीर चाह रहा है उसे होने देना चाहिए, ना कि हमें आ, ये इशू रखना चाहिए अगर किसी को आ, किसी प्रकार की बाधा है शरीर से, किसी प्रकार का रोग है, उन्होंने भी इसके बारे में बुरा नहीं मानना चाहिए। या फिर किसी को अगर मृत्यु जाना है, जैसे मुझे था कि बहुत हेल्दी स्वरूप से जाना चाहिए, तो ऐसे भी विचार की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये ज़रूरी ये है कि किस प्रकार से आप अपने शरीर के माध्यम से भी उस एनर्जी वर्क को करके जाते हैं, शरीर के हर पार्ट को इस ब्रह्मांड को, इस यूनिवर्स को समर्पित करते जाते हैं, उसका पूरी तरीके से फ़ायदा उठाते हैं। क्योंकि जाते जाते patriji के बॉडी पे जितने भी इफ़ेक्ट्स हमें देख रहे थे या फिर बॉडी हमें वीक लग रही थी, तो इसका एक सिर्फ एक कारण था कि ऐसा नहीं कि patriji अनहेल्दी थे, वो वीक लग रहे थे इस कारण क्योंकि उन्होंने ऐसी बहुत सारी ऊर्जा के कार्य किए थे जिसका इफ़ेक्ट उनके शरीर पर था। तो इसे एनर्जी वर्क कहा जाता है। जो हायर एंटिटीज़ होती है वो ऐसी ऊर्जाओं को अपने शरीर पर लेती है ताकि जो भी चीज़ें यहाँ पर धरती पर ब्लॉक हो या हो ना रही हो या फिर निगेटिव एनर्जी हो, ऐसी चीज़ों को क्लीन वो करते हैं। इसीलिए ऐसा इफ़ेक्ट patriji ने अपने शरीर पर लिया था और धरती के इस कार्य को भी करने के लिए उन्होंने अपने शरीर को भी समर्पित किया।
तो इस प्रकार से मेरा वो अनुभव काफ़ी मुझे हिला देने वाला था, क्योंकि patriji को मैं एक दिन ऐसे भी देखूंगी, patriji का निर्वाण मैं भी देखूंगी, ऐसे मैंने कभी सोचा नहीं था, क्योंकि मेरा हमेशा यही विचार रहा था कि मैं patriji के सानिध्य में मैं जाऊंगी, अपनी मृत्यु को देखेंगी, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। जबकि गुरु के निर्वाण के लिए मैं खुद उतनी प्रिपेयर नहीं थी। लेकिन इतना ज़रूर है दोस्तों कि जो भी अनुभव आ रहा है, एक्सपेक्टेड हो अनएक्सपेक्टेड हो, patriji ने हमें उतनी ताकत प्रदान की, उतनी ताकत जो हमारे अंदर है उसको बाहर निकालने के लिए जो मार्गदर्शन किया वो अवर्णनीय था। और उसी के ही वजह से किसी भी लेवल का चैलेंज हो, किसी भी लेवल का फेज़ हमारे जीवन में हो, उसे हम बहुत ही आसानी से समझ पा रहे हैं, देख पा रहे हैं और लोगों को भी संभाल पा रहे हैं। तो मुझे लगता है मृत्यु हमें बहुत कुछ सिखा कर जाती है, तो वैसे ही patriji जाते जाते उनके मृत्यु के माध्यम से भी हम सभी लोगों को सिखा कर गए।
जी मैम, मैम बहुत अच्छे से आपने बताया। हम दर्शक भी हमारे साथ बने हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो।
हेलो, हाँ मैम नमस्कार।
जी नमस्कार, नाम बताइए अपना।
मैम अ, मेरा नाम अरुण है और मैं उत्तराखंड से हूँ। मेरा ध्यान से रिलेटेड ही एक प्रश्न
जी जी अरुण जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
अ,
बताइए क्या जानना चाहते हैं?
अ, मैम मैं बहुत कुछ समय से जो है meditation कर रहा हूँ, ध्यान कर रहा हूँ, लेकिन अभी तक मुझे ऐसा लगता है कि मैं ध्यान का सही तरीका नहीं जान पाया हूँ और मैं ध्यान में ही जो है चीज़ों में, टेक्निक में भटकते जा रहा हूँ। और दूसरा, अगर मैं कई सम, कुछ समय से ध्यान कर रहा हूँ तो वो ध्यान को और गहराई से कैसे कर सकूँ, ये मुझे जानना है।
जी।
कितने समय आप कर पाते हैं?
अ, मैं बहुत से बहुत 10-15 मिनट से ज़्यादा meditation नहीं कर पाता हूँ।
आपका एज क्या है?
Twenty one years.
तो it's good, I mean अगर आप पंद्रह मिनट भी बैठ पा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन इसको और बेटर करने के लिए मैं आपसे कहूँगी कि जब भी आपको समय मिलता है, जब जैसे कि आप ट्रैवल करते हैं, मेट्रो से जाते हैं या कैब से जाते हैं या फिर ऑफिस में कुछ ब्रेक मिलता है आपको, तो आप ये छोटी-छोटी दस पंद्रह मिनट की सीटिंग्स जो है वो लेते रहिए, जिससे आपका meditation, उसकी meditation की क्वालिटी जो है वो बहुत इम्प्रोवाइज़ होगी। So do this meditation small small sittings three four times a day, so that will give you lot of experience and lot of energy.
जी, तो अरुण जी आप एक साथ नहीं कर पा रहे हैं ध्यान, तो आप अलग-अलग समय में कर सकते हैं थोड़ी-थोड़ी देर के लिए। जब आप ऐसे करेंगे तो धीरे-धीरे आपका समय खुद ब खुद बढ़ने लगेगा। बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। अगले दर्शक भी बने हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो।
हाँ जी।
जी नमस्कार, नाम बताइए अपना।
हंसा।
मनीषा।
राजकोट। हंसा हंसा H N S A हाँ।
हंसा, हंसा जी कहाँ से बात कर रहे हैं?
राजकोट।
राजकोट से। बताइए क्या जानना चाहते हैं आप?
वो तो मुझे ये पूछना था, अभी मैं नाइन्थ अप्रैल से जो संभाला से जागो जो जागो ध्यान चालू किया था, उसके बाद सेल्फ विजडम अभी ये जेटी की ये मतलब चल रहा है, तो वो सुबह तो मैं जुड़ जाती हूँ, तो पता कैसे लगे कि हम ध्यान लग गया है कि नहीं,
जी।
ओके जी हंसा जी, तो आप मुझे बताइए कि आप रोज़ सोते हैं,
वो जान। हाँ।
है ना? तो आपको पता चल रहा है ना कि आप सोकर उठे हैं,
हम्म। हम्म।
राइट? तो वैसे ही ध्यान भी है। अगर आप ध्यान में जितना भी समय बैठे, 20 मिनट 30 मिनट, अगर 30 मिनट में आपको एक गहरी शांति का अनुभव होता है, या फिर एक मिनट के लिए भी एक ऐसा फेज़ या अनुभव होता है कि जहाँ पर आपको लगता है कि मैं मौजूद नहीं थी, या फिर नींद जैसा मुझे आ गया, अगर ऐसा कुछ अनुभव आपको आ रहा है तो इसका मतलब आप ध्यान कर रहे हैं और ये बहुत ध्यान का अच्छा अनुभव है।
जी हंसा जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। मैम, पत्री सर के साथ जैसे आपने बताया आप लास्ट डे पर साथ में थे, लेकिन आप बहुत समय से पत्री सर के साथ रहे हैं, तो मैम कुछ और एक्सपीरियंस हम आपके जानना चाहेंगे जो आपके मतलब अभी तक आपके साथ जुड़े हुए हैं, कुछ ऐसी बात जो आपको पत्री सर की बहुत अच्छी लगती हो।
जी। वैसे तो बहुत सारी बातें हैं, आ, लेकिन अभी जो मेरे मन में आ रहा है उसको मैं शेयर करती हूँ कि आ, patriji जो थे वो बहुत ही करुणा से आ, भरे हुए थे और उन्होंने करुणा क्या होती है वो सच में हमें सिखाया है, दिखाया है, अपने आचरण से हमें आ, उसे लेने के लिए प्रेरित किया है।
जी।
क्योंकि जो अहिंसा का मार्ग patriji ने दिखाया, क्योंकि पहले मैं नॉन वेजिटेरियन थी और ध्यान में आने के बाद pssm के patriji के जो 18 प्रिंसिपल्स है वो जानने के बाद मैंने शाकाहार अपनाया, मतलब नॉनवेज को छोड़ा। तो patriji ध्यान सिखाना मतलब अवर्णनीय डेडिकेशन जिसे मैं कहूँगी, ध्यान अगर किसी को आधी रात में भी सिखाना है तो भी वो सिखाएंगे, किसी भी जगह पर ध्यान सिखाने के लिए वो ट्रैवल करेंगे, किसी भी प्रकार की कोई कंप्लेंट नहीं करेंगे। रात दिन केवल और केवल लोगों को ध्यान सिखाने के लिए उन्होंने अपने शरीर को, अपने मन को, अपनी आत्मा को समर्पित किया हुआ था। और वो जो समर्पण है ध्यान के प्रति वो बहुत ही अवर्णनीय है।
जिसकी तुलना किसी से भी की नहीं जा सकती। तो मुझे लगता है वही आज लाखों पिरामिड मास्टर्स को इंस्पायर किया है, जो किसी भी परिस्थिति में किसी को भी ध्यान सिखाने के लिए समर्पित है। और इस डेडिकेशन के साथ और जो मुझे patriji की चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी लगती थी वो ये थी कि patriji एक ऐसे गुरु थे, क्योंकि बहुत बार हमें लगता है कि गुरु कैसा होना चाहिए, गुरु जो बहुत सॉफ्ट बोले, गुरु जो कभी नहीं डांटे, गुरु जो बस आके हमारे सिर पे हाथ रखे। तो ऐसी बहुत सारी कल्पनाएं हम गुरु के लिए करते हैं, जबकि patriji इन सभी चीज़ों से बहुत अपोजिट थे। अगर आप patriji के वीडियोस भी देखेंगे या फिर प्रत्यक्ष रूप से मिले होंगे तो बहुत बार आपने ये देखा होगा कि लोग लोगों को वो डांटते थे, लोगों से बहुत, लोगों को बहुत सारा प्यार भी देते थे, जब ज़रूरत है तब उनको मारते भी थे, मार भी पड़ी है बहुत सारे लोगों को। तो इनफैक्ट patriji एक ऐसे इनलाइटन मास्टर थे या फिर एक ऐसे विश्व गुरु हैं जिन्होंने हमें सिर्फ ध्यान करना नहीं तो हमें जीवन में कैसे रहना चाहिए, कब गुस्सा करना चाहिए, कब गुस्सा नहीं करना चाहिए, किस प्रकार से एक गुरु के सामने बात करनी चाहिए, किस प्रकार से हमारे जीवन में जो विनाशकारी विचार होते हैं उनका त्याग करना चाहिए, किस प्रकार से लोक कल्याण करना चाहिए, किस प्रकार से हमारे संसार में ही रहते हुए किस प्रकार से धर्म को भी निभाना चाहिए और अपने कर्म भी करते रहना चाहिए। इस प्रकार से हर एक उदाहरण को उन्होंने अपने आचरण से हमें दिखाया, सिखाया और वही देखकर आज हम लाखों पिरामिड मास्टर्स पूरी दुनिया में फैले हुए हैं उनके कार्य को आगे लेकर जाने के लिए। तो ऐसे अनगिनत patriji की क्वालिटीज़ है जिनको शायद मैं आज के एपिसोड में ना बता पाऊँ, लेकिन करुणा, प्रेम और स्पेशली ध्यान के लिए जो patriji का समर्पण है वो बहुत ही अवर्णनीय रहा है।
जी मैम, जब अभी आपने अपना अनुभव साझा किया था जिस दिन पत्री सर ने अपनी बॉडी को वेकेट किया, तो मैम मृत्यु शब्द आपने यूज़ किया था, तो मैम मृत्यु तो सिर्फ शरीर की होती है, आत्मा की नहीं होती है।
जी। जी।
तो मैम ये हम अपने दर्शकों को कैसे समझाएं, कैसे वो मृत्यु के प्रति इतना अवेयर हो पाए, ऐसी जानकारी कहाँ से प्राप्त कर पाए, सिर्फ ध्यान से ही हो पाएगी या कोई बुक्स आप रिकमेंड करना चाहेंगे उन्हें?
ओके, तो देखिए, जिस प्रकार से हम जन्म लेते हैं, एक बच्चे का जन्म लेने के बाद कितने हम आनंदित होते हैं, उसको सेलिब्रेट करते हैं, वैसे ही हमें किसी के मृत्यु को भी सेलिब्रेट करना चाहिए।
सेलिब्रेट अर्थात कि उसकी आत्मा अभी इस जीवन को पूर्ण रूप से निभाकर, उसका अनुभव करके अपनी अगली यात्रा के लिए आगे बढ़ रही है। अर्थात सोल के लिए वो एक प्रमोशन है, इट्स अ सोल प्रमोशन। इसीलिए हमें उसको सेलिब्रेट करना चाहिए। और उसके साथ साथ जिस प्रकार से जन्म लेने के समय हमें एक बहुत ही अवर्णनीय अनुभव होता है, वैसे ही मृत्यु के समय भी होता है। अगर हमारे भीतर जागरूकता हो, आत्मज्ञान हो, तो हो सकता है कि हम बहुत ही उच्च स्तर पर इसका अनुभव कर पाए, हमारी चेतना को पूर्ण रूप से अनुभव कर पाए। इसीलिए मृत्यु को हमें सीखना चाहिए, सीखना अर्थात उसका ज्ञान लेना चाहिए। तो इसके बारे में बहुत सारे अलग-अलग किताबों में भी बताया गया है और स्पेशली patriji ने भी मृत्यु के बाद के जीवन के बारे में बात की है। ऐसी वीडियोस को आप देखें। उसके साथ-साथ आ, मैंने एक स्पेशली ऐसे कोर्सेज को डिज़ाइन किया है जो लाइफ आफ्टर डेथ को डिफाइन करते हैं। और ये कोर्स मैंने इसलिए डिज़ाइन किया है ताकि जो लोग इस स्तर पर हो, जैसे कि अगर आपके कुछ रिलेटिव्स हो, फ्रेंड्स हो, जो आ, आपको लग रहा हो कि ये जा सकते हैं, या फिर खुद आप हो या आपके कुछ फ्रेंड्स हो जो आत्मज्ञानी हो, जिनको ज्ञान समझना, पढ़ना, सीखना अच्छा लगता हो, तो ऐसे सभी लोगों ने लाइफ आफ्टर डेथ के बारे में, उस नॉलेज के बारे में जानना चाहिए ताकि वो आपकी मृत्यु के समय आपको मदद करे और आपके उन सभी लोगों को मदद करे, उनको समझ आए कि किस प्रकार से हमें मृत्यु को गले लगाना चाहिए, स्वीकार करना चाहिए, या फिर मृत्यु के बाद हमारे साथ क्या होगा। अगर ये ज्ञान जब आपके पास आ जाता है तो आपकी आत्मा आपके मन को एजुकेट करती है, आपके शरीर को भी तैयार करती है ताकि आप मृत्यु का भी एक सुखद अनुभव ले पाए। अगर आपको ऐसी नॉलेज को अगर लेना है तो आप मुझे सोशल मीडिया पे Master Pallavi के हैंडल पे कांटेक्ट कर सकते हैं और मेरे ऐसे जो कोर्सेस है ऐसे विषयों पर उनको ले सकते हैं।
जी मैम, दर्शक भी हमारे साथ बने हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो,
हेलो।
नमस्कार, नाम बताइए अपना।
अ, मेरा नाम साहिल है।
साहिल जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
अ, दिल्ली से।
बताइए क्या जानना चाहते हैं?
हाँ जी मैम, मेरा ये प्रश्न था कि मैं Meditation कर रहा हूँ, बट क्या मुझे अनियन एंड गार्लिक छोड़ना ज़रूरी है उसके लिए, या मैं कंज्यूम कर सकता हूँ?
जी। जी।
जी देखिए कि आप अनियन खा सकते हैं, लेकिन हम आपसे कहेंगे कि आप गार्लिक मत खाइए, क्योंकि गार्लिक एक्चुअली वेजिटेबल नहीं है, वेजिटेरियन नहीं है। और गार्लिक जो है इसका और एक साइंटिफिक रीज़न ये है कि ये बहुत सारी नकारात्मक ऊर्जा को हमारे भीतर लाता है। इसीलिए आध्यात्मिक लोग गार्लिक को पूर्ण तर, पूर्ण तरीके से वर्जित करते हैं।
ताकि आपके भीतर कोई नेगेटिव एनर्जी प्रवेश ना करे।
जी।
बाकी आप सब कुछ खा सकते हैं।
जी साहिल जी, आशा करते हैं कि आपको आपके प्रश्न का उत्तर प्राप्त हुआ होगा। बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। जी तो मैम, गुरु की अगर हम बात करें तो एक गुरु का चयन करते समय हमें किन-किन बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए, गुरु कैसा होना चाहिए?
ओके, अभी बहुत सारे लोग अलग-अलग गुरुओं के पास जाते हैं या अनुभव करते हैं, लेकिन आ, मैंने पर्सनली ऐसे आ, कोई अनुभव मेरा नहीं है जहाँ पर मैं बहुत सारे गुरुओं के पास गई हूँ। तो मेरा अनुभव यही रहा है कि मैं डायरेक्टली patriji के पास गई हूँ और एक गुरु को देखने का मेरा अपना दृष्टिकोण ज़रूर मैं आपसे शेयर कर सकती हूँ कि मैंने क्या देखा या मैं क्या देखना चाहूँगी एक गुरु में। देखिए, गुरु जो है सबसे पहले तो आप गुरु के बारे में जो भी सोशल कंडीशनिंग रखते हैं उसको ड्रॉप करें, उसका त्याग करें कि जैसे कि गुरु कोई भगवे वस्त्र में होने चाहिए, गुरु कोई बहुत दाढ़ी वाले होने चाहिए या अलग-अलग पोशाक में होने चाहिए जो ऋषि मुनि रखते हैं, या फिर गुरु जो है बहुत सॉफ्ट स्पीकिंग पर्सन होने चाहिए। ऐसे कुछ सोशल कंडीशनिंग या कोई इमेज अगर आपने अपने मन में क्रिएट करी है तो उसको हटाइए, क्योंकि अगर आप ऐसी इमेज रखते हैं या देखते जो नॉर्मली हम, और उसी तरीके से आप ऐसे गुरुओं को अट्रैक्ट भी करेंगे। इसलिए आप ऐसी सोशल कंडीशनिंग को ड्रॉप करें और ऐसे आत्मिक स्तर पर यूनिवर्स को ऐसी कॉलिंग दे कि अगर जो उचित ज्ञान रखता हो, जो आपको मारकर भी सिखाए, जो आपको हर परिस्थिति में ज्ञान दे, जो आपको केवल भौतिक जगत में नहीं तो आपके सपनों में भी आके आपको मार्गदर्शन करे, जो आपको सही गलत की समझ दे, जो आपको सही मायने में जीना सिखाए, ऐसे गुरु की आप तलाश कीजिए। ऐसे गुरु से कनेक्ट होने की कॉलिंग आप यूनिवर्स को दे सकते हैं। और जब भी आप ऐसे किसी गुरु से मिलेंगे, उनकी ऊर्जा में जाते ही आपको ये भीतर से अपने इंट्यूशन से समझ आएगा कि वो व्यक्ति आपके गुरु होने के योग्य है या नहीं है। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि हम किसी को योग्य अयोग्य गुरु के स्थान पे नहीं रख सकते। सबसे पहले तो हमें भी अपनी योग्यता बढ़ानी पड़ती है आध्यात्मिक क्षेत्र में, और तभी जाकर हमें अच्छे गुरु भी मिलते हैं। लेकिन अभी तक patriji ने हमें यही सिखाया है कि हमारा श्वास ही गुरु है।
तो ध्यान जो है ये हमें मिल चुका है, आपको ध्यान कैसे करना है ये पता है। तो ध्यान आप कभी भी कहीं भी कर सकते हैं, अपने श्वास के साथ, अपने गुरु के साथ रहकर कर सकते हैं। इसके अलावा जो हमें गाइडेंस चाहिए, जैसे patriji ने हमें जितने भी पिरामिड मास्टर्स हैं, हम सभी को गुरु बनाया हुआ है, उन्होंने किसी शिष्य परंपरा को अपनाया नहीं है। इसलिए patriji कहते थे कि मैं शिष्य नहीं बनाता, मैंने तो गुरु बनाए हैं। इसीलिए दोस्तों, हर एक व्यक्ति जो हमें सिखा कर जाता है, हर एक वो व्यक्ति गुरु है। वो आपको सुख प्रदान करे, दुख प्रदान करे, जो भी अनुभव दे, हर एक व्यक्ति हमारे जीवन में गुरु है। लेकिन आध्यात्मिक स्तर पर जैसे मैंने patriji को अपना गुरु माना है, अगर आपके भीतर से भी patriji के लिए वो भावनाएं आती है तो ज़रूर वो आपके गुरु है। या फिर किसी और के लिए ऐसी भावनाएं आपके मन में जगह लेती है तो वही आपके गुरु है। अपने इंट्यूशंस को फॉलो करें।
जी मैम। मैम दर्शक भी बने हुए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। हेलो। हेलो।
हेलो।
जी नमस्कार, नाम बताइए अपना।
नमस्कार, मेरा नाम सुमित है, मैं बहराइच से बोल रहा हूँ।
जी बताइए, क्या सवाल है आपका?
मैम मेरे को मेरे को पूछना था कि मैं ध्यान करता हूँ ना तो आधे घंटा लगभग जब ध्यान करता हूँ उसके बाद क्या होता है जब मैं उठता हूँ तो मेरे सिर में दर्द और भारीपन बहुत रहता है शरीर में।
भारीपन शरीर में रहता है।
हाँ, और सिर में दर्द भी रहता है हल्का हल्का।
जी, नाम क्या बताया था आपने अपना?
सुमित।
सुमित। जी।
जी।
तो सुमित जी, ये बहुत अच्छा अनुभव है। आप सिर दर्द की वजह से या भारीपन की वजह से ध्यान को ना छोड़े। इसका अर्थ है अगर आपका शरीर भारी हो रहा है, मतलब आप ऊर्जा को अपने शरीर में ले रहे हैं, उसका अनुभव कर पा रहे हैं। कई बार हमारे शरीर में या फिर हमारे सूक्ष्म शरीर में बहुत सारे ऐसी निगेटिव एनर्जी होती है जिसकी वजह से ये भारीपन हमें महसूस होता है। जब आप ध्यान करते हैं, वही ऊर्जा आपके ऐसे धागों को, ऐसी निगेटिव एनर्जी को क्लीन करने लग जाती है, जिसकी वजह से आपको सिर दर्द भी होता है। तो इसीलिए ध्यान का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ध्यान के ये सभी अनुभव है जहाँ पर आपको ये पता चलता है कि आप उसमें प्रोग्रेस कर रहे हैं, आपके भीतर क्लीनिंग प्रोसेस चल रही है। इसीलिए इसको पॉजिटिवली ले और कुछ समय बाद, जैसे एक महीना दो महीना, ऐसे ही आप रेगुलर ध्यान करते रहिए। एक फेज़ के बाद आपका सिर दर्द बंद हो जाएगा, आपका जो भारीपन है शरीर में वो बंद हो जाएगा और एक अच्छे एनर्जी लेवल पर जब आप पहुंच जाएंगे तो अलग प्रकार के अनुभव आपको स्टार्ट हो जाएंगे।
जी सुमित जी, आशा करते हैं कि आपको आपके प्रश्न का उत्तर प्राप्त हुआ होगा। बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम में कॉल करने के लिए।
मैम, पत्री सर ने हर गुरु से, मतलब हम कहें तो हर अच्छे मास्टर से कुछ ना कुछ अच्छी बातें लेके pssm में दी, pssm की स्थापना की और pssm के 18 प्रिंसिपल्स हमें दिए हैं। तो मैम, उन 18 प्रिंसिपल्स में से आपको कौन सा प्रिंसिपल ऐसा अच्छा लगता है कि जो आपको बहुत आकर्षित किया हो जिसने pssm में आने के बाद?
जी, तो pssm में patriji ने 18 सिद्धांतों को हमें बताया हुआ है और मैं रिक्वेस्ट करूंगी सभी हमारे दर्शकों को कि वो फिर से हमारे 18 प्रिंसिपल्स को, अ, पढ़े, समझे, उसके बारे में जाने कि किस प्रकार से ये 18 प्रिंसिपल्स जो है आपके आध्यात्मिक विकास के लिए कारणीभूत हो सकते हैं। तो उसमें, अ, जो मेरा सबसे प्रिय सिद्धांत है वो है स्वाध्याय, कि हमें आध्यात्मिक सही किताबें पढ़नी चाहिए। देखिए patriji ने क्या लिखा है, आध्यात्मिक और सही किताबें, क्योंकि समाज में हम देखेंगे कि आध्यात्मिकता के ऊपर लाखों किताबें लिखी हुई है, लेकिन उनमें से ऐसी बहुत सारी किताबें हो सकती है जो हमें आध्यात्मिक स्वरूप से मिसगाइड भी कर सकती है, जहाँ पर हम आध्यात्मिक स्वरूप में भटक सकते हैं। इसीलिए, अ, एक सही जानकारी के लिए patriji ने जो जो किताबें उन्होंने पढ़ी उसको तराशा और ऐसी ही किताबें हमें पढ़ने के लिए रिकमेंड किया हुआ है। तो आप हमारे pmc hindi के वेबसाइट पर जाके ऐसी किताबों की लिस्ट भी पा सकते हैं, जान सकते हैं कि patriji ने कौन सी किताबें रिकमेंड की है। तो ऐसी किताबों को पढ़ें, अपना ज्ञान बढ़ाएं और इस प्रिंसिपल का पालन करें। और इसे करने के बाद आप खुद देखेंगे कि जो आपकी समझ थी, जो आपका ज्ञान था, जो आपका अनुभव था, वो पूर्ण रूप से स्पीडअप हो गया है। मतलब उसमें बहुत तेज़ी से गति आ गई है केवल और के-, केवल स्वाध्याय करने से। तो इसीलिए स्वाध्याय ज़रूर करें, बहुत सारी आध्यात्मिक किताबें पढ़ें।
जी मैम, आपने स्वाध्याय प्रिंसिपल पर तो प्रकाश डाला, साथ ही साथ मैं यहाँ पे सज्जन सांगत्य का महत्व आपसे जानना चाहूँगी कि सज्जन सांगत्य हमें क्यों करना चाहिए।
देखिए क्या होता है कि एक, अ, प्याज जो है वो अगर सड़ा हुआ हो तो वो दूसरे प्याजों को भी ख़राब करने लगता है। तो ये हम भली भांति जानते हैं कि किस प्रकार से हमारा सांगत्य हो उसी प्रकार हम बिहेव करने लग जाते हैं, हम बदलने लग जाते हैं। तो इसीलिए अगर हमें अपनी आध्यात्मिकता को बढ़ाना है तो हमें, हमें भी आध्यात्मिक लोगों के साथ ही रहना चाहिए, उनके साथ ही संवाद करना चाहिए, उनसे सीखना चाहिए, उनसे अनेक चर्चाएं करनी चाहिए, उनके ध्यान अनुभव सीखने चाहिए। तो इससे क्या होगा कि, अ, हमारे जो भी नेगेटिव ब्लॉकेजेस हैं वो निकलने में हमें सहायता मिलेगी, ग्रुप एनर्जीज का हमें सपोर्ट मिलेगा और हमारी भी आध्यात्मिकता जो है हमारे उस सज्जन सांगत्य के कारण एक सही राह पर चलती रहेगी।
जी मैम, बहुत से लोग ऐसे कहते हैं कि अपने अनुभव शेयर नहीं करने चाहिए, लेकिन patriji ने कहा कि आपको अपने अनुभव शेयर करने चाहिए।
जी
मैम, ऐसा क्यों कहा उन्होंने?
देखिए, अभी तक ये भी एक सोशल कंडीशनिंग है जहाँ पर हम सोचते हैं कि हमें कुछ अनुभव आया तो नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि पहले लोग सोचते कि मैं बोलूँगी तो मेरा वो छीन लिया जाएगा, छीन जाएगा। इस प्रकार से एक कहीं पे एक wrong impression of spiritual experiences हमें समाज में दिए गए हैं या बोले गए हैं, लेकिन ये सत्य नहीं है। आप खुद सोचिए कि भगवत गीता भी एक एक सबसे बड़ा अनुभव है, एक महागाथा है। अगर उसे कोई लिखता नहीं, बोलता नहीं, बताता नहीं, तो आज हमें ज्ञान नहीं मिलता। इसीलिए ज्ञान को दबाना नहीं चाहिए। ज्ञान एक ऐसी चीज़ है जो देने से बढ़ती है, ना कि छुपाने से बढ़ती है। छुपाने से आपको तकलीफ होगी, बढ़ा बताने से, शेयर करने से वो और बढ़ेगी। इसीलिए आप अगर ऐसी सोशल कंडीशनिंग रखते हैं तो ऐसी बिल्कुल ना रखें। अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा है तो एक छोटा एक्सपेरिमेंट करके देखिए कि कुछ कुछ महीने आप कुछ ध्यान अनुभव मत बोलिए और कुछ महीने आप वही ध्यान अनुभव अपने मित्रों के साथ, अपने प्रियजनों के साथ शेयर कीजिए। देखिए कि आपको कैसे महसूस हो रहा है, किस प्रकार की ऊर्जा आपके अंदर बह रही है, किस प्रकार की एनर्जीज को आप अट्रैक्ट कर रहे हैं। तो ऐसा थोड़ा सा एक छोटा एक्सपेरिमेंट भी आप खुद करके देख सकते हैं और जान सकते हैं कि क्यों patriji ने कहा कि ज्ञान को बांटना चाहिए।
जी मैम, कार्यक्रम को विराम देने का वक्त हो चला है, लेकिन जाने से पहले चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों को एक संदेश ज़रूर दें।
जी, हम सभी को ध्यान के साथ-साथ ज्ञान लेना भी उतना ही ज़रूरी है। सबसे पहले ध्यान करना, खुद ध्यान करना, ये आपका खुद का कार्मिक अकाउंट है, आपके सोल का अकाउंट है। हम सब, हम सभी अलग-अलग आत्माएं हैं, तो हमारा ध्यान, हमारे कर्म हमारे साथ ही रहते हैं। अगर हमें अपने फैमिली को मदद करनी है, उनको भी अच्छा करना है, समाज को अच्छा करना है, तो सबसे पहले हमें खुद को बदलना होगा। हम किसी को नहीं बदल सकते, लेकिन हमारी ध्यान साधना की ऊर्जा ज़रूर हमारी फैमिली को या फिर हमारे समाज को बदलने के लिए, एक अच्छी राह दिखाने के लिए मदद ज़रूर कर सकती है। और यही हमें करना है। खुद रोज़ ध्यान कीजिए और ध्यान करने के साथ-साथ ज्ञान को भी अर्जित कीजिए, ताकि आपको एक सही डायरेक्शन मिल पाए, आपको ये समझ आ पाए कि आप अपने जीवन में जो कुछ भी कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं। इसलिए आप किताबें पढ़िए और सज्जन सांगत्य कीजिए, pmc hindi के वीडियोस देखिए या फिर pmc hindi के ग्रुप्स ज्वाइन कीजिए, जहां पर आपको ऐसे लाखों मास्टर्स मिलेंगे जो आपको आपकी आत्मा की यात्रा में गाइड करेंगे। धन्यवाद।
जी जी मैम, तो यानी कि ध्यान, स्वाध्याय, सज्जन सांगत्य और शाकाहार जगत को अपनाकर ही हम अपनी आध्यात्मिक यात्रा में आगे बढ़ सकते हैं।
जी
जी मैम, तो आपने इतनी सारी जानकारी दी और हमारे दर्शकों के प्रश्नों के उत्तर दिए, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
थैंक यू.
जी तो दर्शकों, इसी के साथ मैं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगी कार्यक्रम में जुड़ने के लिए, कार्यक्रम में कॉल करने के लिए। आज इस कार्यक्रम का अंतिम दिन था, लेकिन यदि आप अपने प्रश्न हमसे पूछना चाहते हैं तो आप उन प्रश्नों को हमारे हेलो pmc कार्यक्रम में पूछ सकते हैं, जो हम हर गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार को शाम चार से पाँच बजे आपके लिए लेकर आते हैं। लेकिन आज के लिए बस इतना ही। आप बने रहिएगा pmc hindi चैनल के साथ। नमस्कार।
pmc Hindi बदले जीवन बदले जीवन, घर घर में सत्य का दर्शन, सत्य दर्शन।